नमस्कार दोस्तों मैं भाशा और आप देख रहे हैं न्यूस क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की देश दुनिया बहुत तेजी से अपनी राजनीती में कूटनीती में बहुत गहरे तक बड़े परिवर्तनों की तैयारी करती हुई दिखाई दे रही है एक ऐसा ही देश है कॉलंबिया लातिन अमरीका का बहुत एहम देश जहां पर अमरीका का अमरीका परस्त नीतियों का बहुत जबरदस्त बोल बाला रहा है और वहां पर दिखाई दे रहा है शुरुवाती संकेत ही सही लेकिन बहुत साफ दिखाई दे रहा है कि वहां पर वा कहिए कि साफ हो चुका है कि अभी तक जो लोग शाशन में थे वह शाशन से बाहर जा चुके हैं वहाँ पर पैत्रो जो बागी उम्मीदवार के तौर पर बहुत लंबी उनकी प्रिश्ट भूमी रही है एक मिलिटेंट लीडर के तौर पर वह इस समय वहाँ पर लीट कर रहे हैं इस पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस से प्रबीर हम आप से जनना चाहते हैं कि एक और देश लातिन अमरीकी देश कोलंबिया वहां पर भी जो संकेत मिल रहे हैं हाला कि शुरुवाती संकेत हैं 19 जून को तस्वीर जादा साफ होगी वहां पर भी दिखाई दे र हैं जिस तरह से पेट्रो आगे बढ़ रहे हैं लग रहा है कि वहां पर भी एक बड़े पैमाने पर तबदीली होगी क्योंकि इससे पहले हमने देखा है कि लातिन अमरीकी की बाकी देशों में लाल या लाल समर्थक राजनीती और अर्थवेवस्था ने अपना दबाव ब जिसमें एक नंबर वन और तू एक दूस्टे के खिलाब लड़ेंगे और यहां पर नंबर थ्री जो जिस तर स्थान में थे वह भी राइट विंग के हैं नंबर तू राइट विंग के हैं उनकी दोनों की वोट अगर मिलती है तो क्या होगा वहीं बताना मुश्किल है पर बामपंथ की रुजान नहीं दिखाया अभी तक वहाँ पर बड़े लंबे अर्से तक वहाँ पर एक आर्म स्ट्रगल भी चला जिसकी शांती की काफी पहल कदमी हुई ने वो जो अभी प्रेजिदेंशेल केंडिडेट है बामपंथ के तरफ से वो भी उस प्रालतिकारी शक् ओर उन्होंने शांती की बात करी और यह जो शांती की बात जो इनकार करने करने वाले तत्वा है वह पीछले 20 साल तक वहाँ पर शांती की वारतालाब के बाद भी अपना राज चलाए और शांती की जो शर्ते थी उपूरी नहीं करने थी जिसको उरी प्रेजिडेंट उरीबी की उरीबे की सरकार उसकी पहल कदमी से पीस साल ये शांती का जो वातावरन था उसमें अर्चन डालने की कोशिश की तो ये पहली बार है कि बाम पंथ की एक रान ओफ सिर्फ में नहीं जा रहा है रान ओफ में दूसरे प्रति दौनदी से काफी आगे है पिछले बार भी रान ओफ में गए थे और मारजिन में थोड़े मारजिन से हारे थे तो इस बार संभावना क्या है वो तो बाद भी पता चलेगा वह तो कि लेटन अमेरिका में काफी बड़े पैमाने पे लेफ्ट टाकते फिर वापस आ रहे हैं अभी मेक्सिको में हमने यह देखा है दूस्ते देशों में देखा तो है ही और ब्रजिल में भी संभाबना ही है कि लूला जो है फिर जीत के आएंगे और बोलसुनारों हरेंगे अभ कलंबिया यह पहली बार इस तरह से बामपंती रुजान दिखा रहा है इसलिए एक बहुत बड़ी बात है कि अगर कलंबिया में भी यह परिबर्तन होता है पर दो चीज इस पे इस चुनाओं में देखने को मिला है एक तो है कि जो रूलिंग राइट विंग फोर्सेस थे जो ट्रेडिशनल राइट विंग फोर्सेस है थे वो पुरी तरह से शिकस्त पाई है वो हार गए है क्योंकि उनका नंबर टू होने बाला था गुईति रेस उनका पूरे राइट विंग जो पार्टी स्थी पहले की उन्होंने उसको समर्थन किया था वो दूस्ते स्थान नहीं आपाए पर जो प्रतिद्वंदी निकला है वो एक ट्रॉमपेन प्रतिद्वंदी है वो अपने आपको हर्नांडेशhone है अपने आपको अलग समझता है सबसे पर है तो पूरी तरह से राइट जैसे और ने कहा ट्र MIDI वो कहता मैं कोई भी राजितिक द्वल को स्कार द देना चाहता हूँ, है बिजनिसमें, कंस्ट्रक्शन बिजनिस से आता है, जो कि बहुत क्लीन बिजनिस कभी रहा नहीं है, कलंबिया में खास तौर से, तो वो जबी जो है, उसको धुमल करके, वो कहना चाहता है, मैं सब राजनितिक शक्तियों से अलग हूँ, तो मैंने जो कहा, एक ट्रॉम्पियल फिगर के रूप में आना चाहते हैं, और यहां दिल्चस्प है कि इनका सोशल मीडिया जो है, सोशल मीडिया पे जो पहुच और पूछ है, और जिस तरह से इन्होंने फ्लड किया है, सोशल मीडिया को और वहीं दूसरी तरफ जो विकल्प की बात है, बड़ा मज़ेदार है कि आप देखिए, जो टर्म इस्तमाल हुआ, जो शब्द इस्तमाल हो रहा है, करॉप्शन, अंटी करॉप्शन की बात है, और वो यह खेमा कर रहा है, जो सामने खड़ा हुआ है, कि हम करॉप्शन रोकेंगे, हम विकल्प लाएंगे, चेंज लाएंगे, तो मुझे बहुत कुछ भारत के संदर में कई चीजे याद आ रही थी, कि ये शब्द, जो जनांदूलों के शब्द रहे हैं, उनको कैसे दूसरे ढंग से इस्तमाल किया जाता है, तकरीबन दिखाई दे रहा है कि कोलंबिया में ये जो समू है, ये जो ग्रूप है, ये ऐसे ही इस्तमाल कर रहा है, वो ट्रॉप की शकल इसलिए में ने बताया, वो भी अपने आपको कहता, मैं पूजी पती हूँ, इसलिए बाइद मुझे पैसे लेनी की जरूरती नहीं है, मैंने तो अपना ही पैसा लगा रहा हूँ, तो जो वहां पर की जो बातचीत है कि पूजी पती ही अल्टरिटिव बनेगा, क्योंकि वो करॉप्शन नहीं चाहता है, क्योंकि हम जानते हैं कि पूजी ही करॉप्शन का जड़ है, तो यह जो चीजे है, यह इसलिए बैर इसको ट्रॉम्पियन शक्ति, ट्रॉम्प बुलसनारो जैसे फिगर, जो अपने आपको अल्टरिटिव राइट विंग पोर्स मांगते है, उसका यह प्रतीक है, तो जवाब देने की स्थिति में आ रहा है, यह जवाब देने की स्थिति में आ रहा है, जरूर यह बात है कि आम जनता में यह असंतोश है कि हमें जो राजडितिक फल मिलनी चाहिए, आम जनता को कि शोशन कम हो, हमारे पास पैसे हो, हेल्ट सिस्टम सुधरे, एडुकेशन मिले, यह सब तो गुनियादी दिमांड्स है ही लोगों का, पर कलंबिया में इसके साथ-साथ यह भी है, और दो चीज है, एक तो है कि जो लंबी लड़ाई रही है वहाँ पे, वो शान्ति कैसे काइम की जाए, यह प्रोश्मा कैसे हो लोगों के बीच में, यह एक बहुत महत्त सवाल वहाँ पे है, जो राइट विंग वहाँ नकारना चाहता है, और यह जो अभी प्रतिदवन्दी के रूप में निकला है, हर्नांडेस उनका भी एही कहना है, कि हम इस तरह के शान्ति नहीं चाहते, तो एक तो यह है, शान्ति और समाज के अंदर एक फिर लोग जुड यह एक बहुत बड़ी इशू कलंबिया में है, दूसरी बात, पहली बार प्रेजिदेंशिल कैंडिडेट को देखिएगा, वहाँ पर सिर्फ आरवत ही नहीं है, वो उसकी एक आफ्रिकन ओरिजिन है, जो कि लाटन अमेरिका में लोग इसको नजर अंदास करते हैं, कि लेकर आई है, और इसलिए यह भी एक बहुत महत्रपूर्न गटना है, कलंबिया के इतिहास में, जो बहुत ज्यादा अमरीकी परस्त रहा है, बहुत ही राइट विंग रहा है, बहुत ही पुजीवादी सिर्फ नहीं, पर पूरी तरह से वहाँ जो लैंडेड इस्टेट से उनकी पक्ष में रहा है, इस सब चीज में हर्नादेस उनके साथ है, चली हम निगाह रखेंगे कि गुस्तावो पैत्रो किधर जाते हैं, क्या बहुत मिलती है, क्या कोलंबिया के इतिहास में फिर पहली बार लाल लहराएगा की नहीं लहराएगा, ये हम आप इस पे निगा उक्रेन, रूस और बाकी जो यूरोपी देश और अमरीका घिरा हुआ है, चारों तरफ से घेर रखा है पूरी दुनिया को, अर्थ वैवस्ता, तेल, जिस तरह से इस समय जो संघर्ष चल रहा है उक्रेन में, क्या आपको जो आशंकाएं हैं, क्योंकि आशंकाएं बहुत तेजी से बल्वती हो रही हैं, तेल को लेके जो आशंकाएं हैं, बाकी आसपडोस के देशों को लेकर, जिस तरह से तमाम देश इसमें कूद पड़े हैं, खुलकर आ गए हैं, होगा क्या किस तरफ यूक्रेन संघर्ष जा रहा है? देखें, यह जो पहली प्रचार थी, कि यूक्रेन जीत रहा है, रूस हार रहा है, यह तो यह स्वर तो कम से कम, में जो अमरीकी न्यूस्पेपर से, उससे भी धिरे-धिरे गाइब हो रहा है, इस सब्चाएं नियॉर्क टाइम्स है, वाशिंटन पोस्ट है, यूके का फा रूस्टन यूक्रेन में रूस की सेनाय जीत हासिल कर रहा है, और उनका जो दॉन बास को मुक्त करने का उनका एलान था, वो करीब करीब हो चुकी है, सिर्फ एक शहर अब बाकी है, सिवियरो, सिवियरो, दॉनियेट्स करके लिश्पर भी, वहाँ पर भी रूसी सेना शहर को मुक्त कराना इतना आसाल नहीं होता है, वह हमने मारियापोल में भी देख चुके हैं, पर चारो तरह से घेब चुके हैं, और धीरे धीरे उसको पूरी तरह से उकुपाई करेंगे, यह इस शहर का पतन के बाद लगता है कि लुगांस्क और दोनियस्क दोनों प्रा आया जा रहा था और जो हमें पता था, जी, जी, हा क्योंकि यहां पर मिंस्क अकॉर्ड जो 2014 में होना था, जिससे उनको सेल्फ गावर्नेंस का अधिकार मिलती, और टॉनमी मिलती, वो सब इंकार कर दिया था उक्रेन में बाद में, खास तरह से 2014 की कू के बाद, और पूरी तरह से रूशी भासा, रूशी रूशी आइडेंटिटी को खतम करना, जो की यूक्रेन का करीब 40-45 परतिशर्द लोगों की आइडेंटिटी है, अखबार बंद कर देना, रूशी भाशा की अखबार, टेलिवेशन स्टेशन बंद कर देना, जितने सारे कारिक्रव हुए वो इस रीजन की रूशी आइडेंटिटी लोगों की खतम करने की कोशिश थी, तो वो तो नाकाम हुआ है, और लग तो रहा है कि उक्रेन फोर्सेस काफी बैक फूट में है, और वो कोई इस तरह के कोई संधथित रिजिस्टेंस नहीं कर पाएगी, सिर्फ शहरों में जहा पर फाइट करना हमने देखा है, काफी दिक्कत पौथी है, क्योंकि काफी लोगों की नुकसान जालो, जानो माल की नुकसान होती है, तो उसको देखते हुए, रूस आगे क्या करेगी देखने की बात है, पर यूक्रेन का मिलिटरी को एक हिसाब से, उन्होंने इस्टन करीब करीब खतम कर चुके है, ये तस्वीर अब निकल के आ रही है, और मैंने जो कहा, नियॉक टाइम सो वाशिंग्टन पोस्ट है, जो कि कह रहे थे लगातार की रूस हार रही है, बहुत ही हालत खराब है, यूक्रेन जीत के रास्ते पे है, वो कहना शुरू किया, ये हक ठीकत नहीं है, जो तेल को लेकर पूरी पॉलिटिक्स चल रही है, कूठनीती जो चल रही है, थोड़ी इस पर बात करनी मुझे इसलिए जरूरी लगती है, क्योंकि इसके इर्दगिर्द, इसके जरिये, क्योंकि अब वह आर्थिक सैंक्शन जिनके बारे में हम लगातार अपने कारेक्टर में बात कर रहे थे, अब उनका अमल करने पर मशीनरी उतारू है, और लग रहा है, कि वो बहुत बड़ा जोखिम अपने अपनी पॉपुलेशन को लेकर भी डालेगी, क्या मैं आपसे पूछना चाहूंगी, क्या जो यूरोप के देश हैं, वह अपनी प तो इतना जरूर है कि तेल और गैस पे कितने दूर तक सैंक्शन लगाएंगे, इस पर अभी प्रशन चिनना है, क्योंकि पहली बात तो ये है, कि रूस ने कहा है, अगर हमसे गैस खरीदनी है, तो हमें आप रूबल्स पर पैसे नहींगे, तो उसको इंकार किया है, कुछ देशों ने अभी तक और रूस उनकी गैस काटना शुरू किया है, जर्मनी, इटली, जो बड़े खरीदार है, अभी उन्होंने रूबल्स में खरीद रहे हैं, वो अभी तक इसको बंद नहीं किये हैं, ये नहीं कहा है कि हम नहीं खरीदेंगे, पर डेन्मार्क, हॉलेंड और भी बुल्क हैं, पहले हमने जिसको जिकर किया है, उन्होंने कहा था, हम नहीं खरीदेंगे, और ये चीज अभी भी चल रही है, कि रूबल्स पे हम गैस नहीं खरीदेंगे, और तेल पर प्रतिबंद लगाने की कोशिश की बात चल रही है, ये यॉर्पेन यूनियन मे अभी भी इस पे सहमत ही नहीं है, हो सकता एक, दो, चार दिन में इसके उपर सहमत ही हो जाए, और रूस की ऑईल एक्सपोर्ट्स भी साल के अंत तक आए कि उन्होंने उसको ऑईल एक्सपोर्ट्स भी वहां से वो बंद कर देंगे, बंद कर देंगे, खरीद देंगे नहीं तो सवाल है कि दोनों चीज यॉरप के लिए क्यों खतनाख है क्योंकि यॉरप की जो बड़ी economies है चाहे वो जर्मनी हो चाहे इटली हो चाहे स्पेन हो वो काफी हद तक गैस और तेल पे रूस की गैस और तेल पे डिपेंड करता है तेल फिर भी हो सकता है ओपेक देशों से द परिवत्तन करना है उसकी पूरी infrastructure बनानी पड़ेगी tankers मिलनी चाहिए और suppliers होनी चाहिए तो इतने बड़े पैमाने पर उस रूसी गैस को substitute कर पाए तो यह लगता है कि चाहे जर्मनी हो चाहे फ्रांस हो चाहे स्पेन हो चाहे इटली हो सब एक ऐसे रास्ते पे जा रहे है क कि वो अपने economy को भी जोखिम में डालने के लिए तयार है और मुझे लगता है कि अब देश और दुनिया इसी दिशा में बढ़ रही है क्योंकि हम और आप जब से चर्चा कर रहे हैं और पूरी दुनिया जब से देख रही है युक्रेन संघर्ष को आज की तारीख में वह अब इस समय एजेंडे से ही गायब दिखाई दे रही है जो कम से कम एक महीने पहले तक कहने को ही सही लेकिन शान्ती वारता और शान्ती के क्या बिंदू हो सकते थे अब तो फिलहाल दिखाई दे रहा है कि वह चाहते हैं कि युद्धों सैंक्शन्स हों और तमाम देश इसी गर्थ में जाते रहें लगातार यह पस्वीर बहुत साफ हो रही है इस पर हम अपनी निगाह बनाए रहेंगे और चर्चा करेंगे क्योंकि इस से पूरी दुनिया बहुत गहरे में प्रभावित हो रही है शुक्रिया दोस्तों एक बात बहुत साफ है कि यूकरेन में जो संघर्ष चल रहा है जो युद्ध चल रहा है उसमें रूस जितना शामिल है उससे कहीं जादा अमरीका के हित नैटो के हित शामिल है उसे गाइड कर रहे हैं और यह तमाम ताक्तें नहीं चाहती कि शान्ती अमन कायम हो लगातार जो संकेत इस समय साबने आ रहे हैं वह बता रहे हैं कि ये लोग चाहते हैं कि यूकरेन तबाह हो जाए और इस बहाने अमरीका को दुबारा अपना वर्चस्व पूरी दुनिया में इस्थापित करने का मौका मिले और इस बार निशाने पर यूरोप होगा यूरोप की पूरी की पूरी अर्थ वैवस्ता जिस तरह से घुली मुली है रूस से उसमें जो असर पड़ रहा है युद्ध का वह बहुत चिंता जनक है निश्चित तोर पर हमें और आपको सोचना चाहिए जुड़ना चाहिए बात करनी चाहिए शेयर करना चाहिए कि देश और दुनिया में शान्ती हो शान्ती की क्या राह निकले इसके लिए हमें और आपको फिक्रमंद होना बतौर ग्लोबल सिटिजन बेहद जरूरी है शुक्रिया